हेलो स्टूडेंट्स, आज हम bus की यात्रा आपकी कक्षा आठ के लिए बहुविकल्पीय प्रश्न कर रहे हैं। बहुविकल्पीय प्रश्न क्या होता है, जिसमें आपको तीन या चार विकल्प दे दिए जाते हैं और उसमें से सही जवाब आपको चुनना होता है। आज हम यहाँ पर देखेंगे कि आपको सबसे ज़्यादा किस को प्रश्न आ रहे हैं, किस बच्चे को सबसे ज़्यादा प्रश्न करने आ रहे हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, कुल कितने लोग शाम की बस से यात्रा करने वाले थे? इसमें आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं, तीन, चार, पाँच या छः। तो bus की यात्रा पाठ में पांच लोग बस से यात्रा करने जा रहे थे, शाम की बस से यात्रा करने जा रहे थे। आप साथ-साथ कमेंट सेक्शन में बताते जाइए कि आपके कितने प्रश्न सही थे। तो यहाँ पर हमारा सेकंड प्रश्न आ रहा है, इस पाठ के लेखक कौन हैं? इस पाठ के लेखक में चार ऑप्शन मिल रहे हैं, भगवती चरण वर्मा, राम दशरथ मिश्र, कामतानाथ और हरिशंकर परसाई। तो हमारा यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन डी हरिशंकर परसाई। हमारा नेक्स्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है कि लेखक हरे भरे पेड़ों को क्या समझता था, क्या समझता था वह? ऑप्शन है जीवनदाता, मित्र, शत्रु, शुभ चिंतक। तो वह शत्रु समझता था। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है। bus की यात्रा पाठ से हमारा नेक्स्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि उत्सर्ग शब्द कैसा है? उत्सर्ग शब्द तत्सम है, तद्भव है, देशज है या विदेशी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए तत्सम यहाँ पर सही है। यहाँ पर अगला प्रश्न है कि उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का नाम और लेखक का नाम लिखिए। यहाँ गद्यांश में से जो प्रश्न आ जाते हैं उसकी चर्चा हो रही है। तो गद्यांश के पाठ का नाम bus की यात्रा, लेखक का नाम हरिशंकर परसाई। यहाँ पर लेखक कामतानाथ या पाठ लाख की चूड़ियाँ। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से सही जवाब बताना है। तो हमने शुरू में ही देख लिया कि गद्यांश के पाठ का नाम bus की यात्रा है और पाठ के लेखक का नाम हरिशंकर परसाई है। हमारा नेक्स्ट प्रश्न आ रहा है कि लेखक के मन में बस को देख करके कैसा भाव आया था। तो अगर आपने पाठ को अच्छे से पढ़ा है या एक बार भी इन प्रश्नों को रिपीट कर लिया है तो आपको हमेशा याद रहेगा। हमारा पहला ऑप्शन है ए ऑप्शन प्रेम, बी ऑप्शन श्रद्धा, सी ऑप्शन दया या डी ऑप्शन इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन श्रद्धा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि लेखक को ऐसा क्यों लग रहा था कि हम इंजन के भीतर बैठे हैं।
इसमें ऑप्शन ए है सर्दी के कारण, ऑप्शन बी है परेशानी के कारण, ऑप्शन सी है उनके उम्र के कारण, ऑप्शन डी है शोर और कंपन के कारण। तो आपका जवाब मुझे मिल जाना चाहिए अभी कमेंट सेक्शन में। हमारा सही जवाब है शोर और कंपन के कारण। ईमानदारी से सभी सवालों के जवाब देते जाइए और बताते भी जाइए कि किसके प्रश्न कितने सही हैं। प्रश्न आ रहा है कि उपरोक्त गद्यांश में गांधी जी के किस आंदोलन का वर्णन है? असहयोग आंदोलन का वर्णन है, ऑप्शन बी है सविनय अवज्ञा आंदोलन का वर्णन है, या ऑप्शन सी में उपर्युक्त दोनों का वर्णन है, या कोई भी नहीं। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन सी दोनों का, यानी कि उपर्युक्त दोनों यहाँ पर सही जवाब है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, गद्यांश में बस की दशा के बारे में क्या पता चलता था? तो यहाँ पर ए ऑप्शन है बस अच्छी हालत में थी, बी ऑप्शन है बस की हालत दयनीय थी, सी ऑप्शन है बस की हालत खराब थी, या डी पता नहीं। तो बस की हालत दयनीय थी, ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है। इस वाले सवाल का आपको जवाब देना है कमेंट सेक्शन में। तो यहाँ पर आठ दस मील के बाद बस की चाल में क्या परिवर्तन आया? पहला ऑप्शन है बस का टायर खराब हो गया, ऑप्शन बी है बस खराब हो गई, ऑप्शन सी है बस सहज हो गई या बिल्कुल आराम से चलने लगी, ऑप्शन डी है बस काफ़ी तेज़ी से चलने लगी। तो इसमें सही जवाब आपको बताना है पढ़ करके, या आपने पढ़ा होगा तब का आपको याद होगा। मैं फिर आपको कमेंट सेक्शन में इसका सही जवाब बताऊंगी। गद्यांश से संबंधित आपके प्रश्न आ जाते हैं। तो हमारा नेक्स्ट गद्यांश है, इसमें से हमारा पहला प्रश्न है कि अब बस किस रफ्तार से चल रही थी? अब बस किस रफ्तार से चल रही थी? इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, पंद्रह से बीस मील प्रति घंटा, आठ से दस मील की रफ्तार से, दस से बारह मील की रफ्तार, चार से पाँच मील की रफ्तार। तो सही जवाब है पंद्रह से बीस मील प्रति घंटा की रफ्तार से, यानी कि एक घंटे में पंद्रह से बीस मील तक वो चल रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेखक को बस पर भरोसा क्यों नहीं रहा? ऑप्शन ए है क्योंकि बस का ड्राइवर नशे में था, ऑप्शन बी है क्योंकि रास्ता खराब था, ऑप्शन सी है क्योंकि लेखक ने सोच लिया कि बस का कभी भी ब्रेक फेल हो सकता है या स्टीयरिंग टूट सकता है। तो यही लेखक ने सोचा था क्योंकि उसने सोच लिया था कि बस कभी भी ब्रेक फेल हो जाएगी या उसका स्टीयरिंग टूट जाएगा। तो सही जवाब है ऑप्शन सी।
लेखक पेड़ों को अपना शत्रु क्यों समझ रहे थे, प्रश्न है। तो ऑप्शन ए है पेड़ों के हरे भरे होने के कारण, ऑप्शन बी है पेड़ों के कारण रास्ता ना दिखाई देने के कारण, ऑप्शन सी है पेड़ों से बस टकराने के भय के कारण या अत्यधिक छायादार होने के कारण। तो हमारा यहाँ पर सही जवाब है पेड़ों से बस टकराने का भय उन्हें लग रहा था और इसी कारण वो अपना शत्रु उन्हें समझ रहे थे। ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा सही जवाब है। अब एक और इंटरेस्टिंग सा प्रश्न आ गया है कि लेखक को बस डूबने का डर कहाँ सताने लगा? तो पुलिया पर, नदी में, झील में या समुद्र में? तो हमारा सही जवाब है झील। ये डर लग रहा था कि बस डूब जाएगी झील में। प्रश्न है कि गद्यांश में लेखक ने सड़क के दोनों किनारे का दृश्य कैसे प्रस्तुत किया है? तो ऑप्शन ए है दोनों ओर हरे भरे पेड़ थे जिस पर पक्षी बैठे हुए थे। ऑप्शन बी है दोनों तरफ नदियां बह रही थी। ऑप्शन सी है चारों तरफ काले काले बादल आसमान में छाए हुए थे। या ऑप्शन डी है दोनों तरफ झीलें ही झीलें थी। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब है, दोनों ओर हरे भरे पेड़ थे जिस पर पक्षी बैठे हुए थे। आज का पाठ यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं हमारे एक नेक्स्ट किसी हिंदी के चैप्टर में हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए। Thank you for watching.